अब हम देखते हैं इस अध्याय के अगले प्रश्नावली को। तो प्रश्नावली नौ दशमलव तीन का पहला प्रश्न है, दिए गए चित्र में यदि कोण बी ए सी बराबर चौंतीस अंश, कोण बी सी ई बराबर एक सौ तिरसठ अंश हो तो कोण ए सी बी, कोण ए बी सी और कोण डी बी सी ज्ञात कीजिए। तो हमें देखो किस किस कोण का मान ज्ञात करें, तो देखो यहाँ भी कोण का मान नहीं दिया है, मतलब इसका ज्ञात करेंगे, यहाँ भी कोण का मान नहीं दिया, इसका कोण, इस कोण का भी मान ज्ञात करेंगे, और यहाँ भी कोण का मान नहीं दिया है तो इस कोण का भी मान ज्ञात करेंगे। तो जो दिया है उन कोणों को यहाँ पे लिख लेते हैं। तो देखो इस कोण का मान दिया है और इस कोण का मान दिया है, तो यहाँ पे लिखो दिया है, दिया है कोण कोण बी ए सी बराबर कितना है चौंतीस अंश तथा तथा कोण E C B E C B बराबर कितना है एक सौ तिरसठ अंश। ये दोनों कोणों का मान दिया हुआ है। अब यहाँ पे देखो ए और ई एक रेखा है, इस रेखा पर एक बी सी रेखा क्या है खड़ी हुई है। तो यहाँ पे लिखो ए ई रेखा पर बी सी रेखा खड़ी है। ठीक, यहाँ तक हो गया। अब हमें क्या करना है, इसी ए ई रेखा पर जो बी सी रेखा खड़ी है इसको देखो ध्यान से, तो ये क्या है एक रैखिक युग्म जैसे दिखाई दे रहा है। एक रेखा पर एक रेखा होता है यहाँ पे खड़ी हुई खड़े हुए रहता है। तो वो क्या होता है, रैखिक युग्म से हम हल करते हैं। तो देखो रैखिक युग्म में एक मान दिया हुआ है तो दूसरा को क्या करेंगे, इस वाले कोण का मान निकालेंगे। तो यहाँ पे लिखो कोण ए सी बी प्लस कोण ई सी बी बराबर कितना होता है एक सौ अस्सी अंश। यहाँ पे लिख लेना बगल में रैखिक युग्म, ठीक है, रैखिक युग्म से हल हो रहा है ये। अब यहाँ पे देखो इनके मानों को रख दो, तो ए सी बी का ए सी बी का मान दिया है क्या, नहीं, तो इसको जैसा है वैसे ही उतार लो इसको। उसके बाद देखो कोण ई सी बी का मान दिया है क्या, हाँ इसका मान दिया है, तो इसका मान रख लो, कितना है एक सौ तिरसठ अंश बराबर एक सौ अस्सी अंश। और यहाँ पे कोण ए सी बी बराबर ये उस पर चला जाएगा पक्षांतर होके, तो क्या हो जाएगा एक सौ अस्सी माइनस एक सौ तिरसठ। और यहाँ पे आ गया कोण ए सी बी बराबर कितना प्राप्त हो गया, यहाँ पे प्राप्त हो गया सत्रह अंश। तो यहाँ पे इसका मान लिख दो सत्रह अंश। देखो इसका मान निकल गया सत्रह। अब देखो त्रिभुज में, त्रिभुज के अंदर अगर दो कोणों का मान अगर हमें प्राप्त हो जाए तो हम तीसरा कोण को आसानी से निकाल सकते हैं। तो देखो त्रिभुज में इसका और इसका हमें मान प्राप्त हो गया, अब हम इसके मान को आसानी से निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे लिखो त्रिभुज ए बी सी में त्रिभुज ए बी सी में तो त्रिभुज ए बी सी के तीनों कोणों का योग कितना होता है एक सौ अस्सी। तो लिखो ए बी सी कोण ए बी सी प्लस कोण बी सी ए प्लस कोण सी ए बी बराबर कितना होगा एक सौ अस्सी अंश। तो मान रख देते हैं जिन जिन का दिया हुआ है तो तो कोण ए बी सी का मान नहीं दिया है, इसको जैसा था वैसा ही हम इसको लिख लेते हैं। प्लस इसका मान कितना दिया हुआ है, कोण बी सी ए का मान दिया हुआ है, देखो बी सी ए का मान दिया है सत्रह, तो सत्रह यहाँ पे लिख लो सत्रह अंश प्लस कोण सी ए बी का मान दिया है कितना दिया है चौंतीस, तो ये हो गया चौंतीस अंश बराबर एक सौ अस्सी अंश। इन दोनों को जोड़ देते हैं तो जोड़ने पे कितना आ रहा है, तो कोण ए बी सी को जैसा वैसा लिखो, इन दोनों को जोड़ते हैं तो ये आ गया इक्यावन अंश बराबर एक सौ अस्सी अंश। फिर कोण ए बी सी और ये उस पर चला जाएगा पक्षांतर होके, तो क्या हो जाएगा एक सौ अस्सी माइनस इक्यावन, तो हमें प्राप्त हो गया कोण ए बी सी बराबर एक सौ उनतीस अंश। तो इसको भी लिख लेते हैं, तो इस कोण का मान कितना प्राप्त हुआ एक सौ उनतीस अंश। देखो तीन मान प्राप्त हो गए, इसका आंसर ये प्राप्त हुआ, इसका आंसर ये प्राप्त हुआ। अब सिर्फ लास्ट वाले बस को निकालना है, तो इसको हम देख लेते हैं बगल पे। अब हमें ध्यान देना है, देखो त्रिभुज है ए बी सी में, तो इस ए बी सी त्रिभुज में देखो ए और डी एक ही रेखा पर है, ए और डी क्या है एक ही रेखा पर है, और इस रेखा पे देखो कौन से रेखा खड़ी है, बी सी रेखा खड़ी है। तो इसको भी हम रैखिक युग्म से हल कर सकते हैं, लेकिन आपके बुक में एक अलग से नियम बताया गया है जिसको बोलते हैं बहिष्कोण नियम। तो बहिष्कोण प्रमेय से हल करना है, तो बहिष्कोण प्रमेय के बारे में जान लेते हैं। तो त्रिभुज ए बी सी में देखो इसको थोड़ा सा समझते हैं। त्रिभुज है A B C, A B C में त्रिभुज ए बी सी में त्रिभुज ए बी सी तीनों कोणों का मान कितना होता है एक सौ अस्सी। तो यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं पहले ए बी सी कोण कोण बी सी ए प्लस कोण सी ए बी बराबर कितना होता है एक सौ अस्सी अंश। अब अगर हम यहाँ पे बहिष्कोण नियम लगाएंगे तो क्या होगा, जो कोण ए बी सी है देखो एक ही रेखा पर है, ये देखो ये एक रेखा है, इस रेखा पे देखो कोण ए बी सी मतलब ये बी कोण ये आ रहा है, यहाँ पे देखो बी पे पास आ रहा है मतलब ये मान आ रहा है, तो ये वाला कोण और देखो उसके बाद सी बी डी या फिर डी बी सी देखो एक ही रेखा पर है, इसी रेखा पर यही लंब है, ठीक है, तो यही है। तो क्या होगा, इसके स्थान पर रिप्लेस हो जाएगा मान, ए बी सी के जगह पे हम क्या रखेंगे डी बी सी रखेंगे, और ये वाला मान भी यहाँ से हट जाएगा और बचेगा क्या, यहाँ पे बहिष्कोण नियम लगेगा, तो बहिष्कोण नियम लगेगा तो बचेगा यहाँ पे कोण बी सी ए प्लस कोण सी ए बी बच गया इतना, और ये हट चुका है और ये हट चुका है, दोनों ये दोनों हट चुका है। इसके स्थान पे क्या आएगा, इसके स्थान पे आएगा डी बी सी। इसको हम कहाँ पे लिखेंगे, जब भी बहिष्कोण नियम लगता है तो वो अकेले लिखाता है और अकेले होगा, और ये क्या होगा बराबर के उस पार होगा, तो कोण डी B C, D B C. ठीक, ये हो गया यहाँ पे बहिष्कोण नियम, बहिष्कोण प्रमेय। तो यहाँ पे लिख लो बहिष्कोण प्रमेय, लग गया बहिष्कोण प्रमेय। आपको समझ में आया बहिष्कोण प्रमेय। बहिष्कोण प्रमेय जब भी लगेगा वो एक त्रिभुज रहेगा और त्रिभुज के जस्ट क्या लगेगा, त्रिभुज के बाहर वाले मान को निकालने के लिए लगता है। तो देखो ये बाहर में है तो इसी के मान को निकाल रहे हैं। ठीक, तो ये बहिष्कोण प्रमेय है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, इनके मानों को रख देना है। तो इसका मान कितना दिया हुआ है, तो बी सी ए का मान दिया हुआ है, बी सी ए सत्रह है और प्लस कोण सी ए बी का मान कितना है, चौंतीस अंश है। और इसका मान दिया है क्या, नहीं, इसका मान हमें ज्ञात करना है डी बी सी। तो इन दोनों को जोड़ दो तो ये आ गया इक्यावन अंश। तो ये हो गया इक्यावन अंश और ये आया कोण डी बी सी का मान। तो इस तरह से ये तीनों कोणों का मान हमने निकाल लिए और ये क्या है आपका आंसर है। ठीक है, अब देखते हैं प्रश्न क्रमांक दो को। दो को तो प्रश्न क्रमांक दो है, दी गई आकृतियों में x और y के मान ज्ञात कीजिए। हमें क्या ज्ञात करना है, x और y के मान। तो देखो x कहाँ पे, यहाँ पे, और y यहाँ पे है। तो यहाँ पे देखो और मान कहाँ कहाँ पे किसका मान दिया है, तो देखो इस कोण का मान दिया, इस कोण का मान। क्या ये भी मान है? नहीं, ये मान नहीं है। क्यों नहीं? क्योंकि इसमें अंश नहीं लिखा है। एक अंश लिखा होता तो ये इस कोण का मान होता, लेकिन ये एक लिखा है तो हम क्या करेंगे, इसके भी मान को ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पे आप देखो कि ये एक रेखा है, इस रेखा पे एक ये वाला रेखा गया है, देखो ये तिरछा रेखा गया है, तो इसको हम हल कर सकते हैं रैखिक युग्म से। तो यहाँ पे लिखो रैखिक युग्म अभिसरण अभिसरण से हम इसको हल कर रहे हैं किस विधि से, रैखिक युग्म अभिसरण विधि से हल कर रहे हैं। तो रैखिक युग्म अभिसरण विधि क्या होता है कि देखो एक इस पार कोण है, एक इस पार कोण है, दोनों कोणों का योग कितना होता है एक सौ अस्सी। तो लिखो x plus, देखो एक कोण x है और ये इसके इस पार वाला कितना है एक सौ चालीस, तो ये एक सौ चालीस हो गया और इन दोनों कोणों का योग कितना होगा एक सौ अस्सी अंश होगा। अब x यहाँ पे लिख लो और ये एक सौ चालीस उस पार चला जाएगा तो पक्षांतर होके तो कितना, तो वहाँ पे जाके ये क्या हो जाएगा, ये माइनस एक सौ चालीस हो जाएगा। और यहाँ पे बचा x बराबर, यहाँ पे देखो ये घट गया, घटने के बाद कितना आया चालीस, तो x बराबर कितना प्राप्त हुआ चालीस अंश। तो ये x का मान प्राप्त हो गया हमें चालीस अंश। ठीक है, x का मान चालीस प्राप्त हो गया। अब हमें क्या करना है, देखो इस त्रिभुज के दो कोण के मान प्राप्त हो गए तो हम तीसरा कोण का मान आसानी से निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे लगाओ त्रिभुज, त्रिभुज, और त्रिभुज में जो है त्रिभुज जो दिया हुआ है सिर्फ त्रिभुज बस दिया हुआ, यहाँ पे देखो किसी भी कोण का मान, ये मतलब यहाँ पे त्रिभुज के जो मान है ए बी सी, तो ऐसा कोई त्रिभुज नहीं दिया है। तो क्या करेंगे त्रिभुज, और त्रिभुज के बाद यहाँ पे लिखोगे तीनों कोणों का योग, कोणों का योग कर दो, तीनों कोणों का योग। तो एक कोण एक है, दूसरा कोण देखो प्लस करेंगे, दूसरा कोण क्या है x है, प्लस तीसरा कोण क्या है, तीसरा कोण दिया है तीस, तो तीस अंश है और बराबर एक सौ अस्सी। अब इनके मानों को रख दो, तो इस कोण का मान नहीं दिया है तो कोण एक को एक रखो, प्लस कोण x का मान कितना दिया है चालीस, तो इसका मान रख दो चालीस अंश, और कोण इसका मान कितना है, ये कोण नहीं, इसको तीस रखो, ये तीस है, बराबर एक सौ अस्सी अंश। तो ये हो जाएगा कोण एक प्लस ये दोनों जुड़ गया तो कितना हो गया ये सत्तर अंश, और ये हो गया यहाँ पे एक सौ अस्सी, फिर बराबर कोण एक, और ये उस पार चला जाएगा तो पक्षांतर होके तो क्या हो जाएगा, ये प्लस में है तो माइनस हो जाएगा सत्तर, और यहाँ पे आया कोण एक बराबर एक सौ दस अंश। तो कोण एक का मान कितना प्राप्त हो गया एक सौ दस अंश। अगर हम चाहें तो इस प्रश्न को भी रैखिक युग्म से हल कर सकते हैं। ठीक है, रैखिक युग्म से हल करें, चलो इसमें दोनों विधि को लगाते हैं लास्ट वाले में। तो रैखिक युग्म से हल करते हैं पहले। रैखिक युग्म क्या होता है, रैखिक युग्म, तो देखो यहाँ पे ये एक रेखा है, इस रेखा पे एक यहाँ पे ऊपर की ओर गया हुआ एक रेखा दिखाई दे रहा है, खड़ी रेखा। तो वहाँ पे हमें देखना है, तो इस कोण का मान एक सौ दस है और इस कोण का मान क्या है y दिया हुआ है, तो y के मान को भी निकालना है हमें। तो रैखिक युग्म में इन दोनों कोणों का योग कितना होता है एक सौ अस्सी। तो देखो y plus एक सौ दस अंश बराबर एक सौ अस्सी अंश, ये हो गया y, और ये एक सौ दस उस पर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस में है तो माइनस हो जाएगा एक सौ दस। तो यहाँ पे प्राप्त हो गया y बराबर सत्तर अंश। ठीक है, तो y का मान कितना प्राप्त हुआ, y का मान प्राप्त हुआ सत्तर अंश रैखिक युग्म से। लेकिन आपके बुक में कहा गया है कि बहिष्कोण नियम, तो मतलब बहिष्कोण प्रमेय का नियम लगाएंगे, तो उसमें भी देख लेते हैं, जहां भी बहिष्कोण नियम लगेगा वहां रैखिक युग्म नियम लगेगा ही लगेगा। अगर चाहो तो आप बहिष्कोण लगाओ, चाहे तो रैखिक युग्म लगा सकते हो। तो मैं आपको बहिष्कोण नियम समझाने के लिए आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पे लिखो बहिष्कोण प्रमेय से, से बहिष्कोण प्रमेय क्या होता है, देखो त्रिभुज के तीनों कोण है, ठीक है, तीनों कोण है, इन तीनों कोणों में से हमें क्या करना है, सिर्फ दो कोण को लेना है और एक कोण को हमें क्या करना है, बहिष्कृत करना है। बहिष्कृत का मतलब क्या होता है कि इसके स्थान पर सेम इसके जैसा जो इसके साथ जुड़ा हुआ है उसको लेना है। तो देखो एक ही रेखा, देखो यहाँ पे ध्यान से देखना, ये एक रेखा है और यहाँ पे देखो ये एक रेखा है। अब देखो इस रेखा पे देखो इसके इस पार एक कोण है और इसके इस पार कोण है, दोनों पार कोण है, लेकिन दोनों इसी रेखा पे है। देखो तो हम क्या करेंगे, जिस रेखा पे रहेगा उसी रेखा के इस वाले साइड को छोड़ के हम क्या करेंगे, इसके इस पार वाले साइड को ले लेंगे। कैसे, देखो यहाँ पे समझते हैं।
तो यहाँ पे क्या है, कोण एक है, तो देखो कोण एक हो गया, प्लस यहाँ पे क्या है, कोण x है, और फिर यहाँ पे क्या है, यहाँ पे दिया हुआ डायरेक्ट मान तीस दिया है और ये एक सौ अस्सी है, ठीक है। और कोण एक के जस्ट साइड में क्या है, y कोण है, और इसी का मान हमें ज्ञात करना है। तो हम क्या करेंगे, कोण एक को बहिष्कृत कर देंगे। देखो ये बहिष्कृत हो गया और साथ ही साथ ये मान भी हट जाएगा। देखो एक ही मान नहीं हटेगा, इसके साथ ये भी हट जाएगा। तो बचा क्या हमारे पास, बचा है कोण x plus तीस अंश, और जो बहिष्कृत कर रहे हैं कोण को उसको बराबर के उस पार लिखते हैं। तो जो y है उसको हम कहाँ पे लिखेंगे, इस पार लिखेंगे। अब यहाँ पे देखो इसका मान को रख दो, तो कोण x का मान कितना है, चालीस अंश है, और इसका मान तीस अंश है, तो बराबर कितना हो गया y, और y बराबर देखो ये हो गया सत्तर अंश बराबर y। तो देखो हमने रैखिक युग्म से भी हल किया तो सत्तर आया और बहिष्कोण प्रमेय से भी हल किया तो सत्तर आया। तो ये क्या है आपका आंसर। ठीक, समझ में आया। तो प्रश्न क्रमांक दो के सारे प्रश्नों को जैसे मैंने अभी हल किया है वैसे ही आप लोग भी इसको हल कर लेना। इसके बाद बाकी जो प्रश्न है उसको अगले पार्ट में देखेंगे।